जनता ने बदलाव के लिए अपना मत दिया था चुनाओ किया था रश्टचार को लेटर के चाहे ब्लॉक खानों में हो या मंत्राले में हो यानि तीश कुमार जी के साथ साथ बड़े भुटाले हो बेरोजदारी के बुद्धेपद महेंगाई के बुद्धेपद लोगों नवोट किया आपसे देखा होगा कि पहले से ही कई बार हम कहते रहे हैं कि निटीश कुमार जी जो है वो भीष्ट कितामा है बहुत चलिए और उन्होंने चोड तरवाजे से फिर एक बार सकार बनाने का जो काम किया वह भी जानते और देश की जनता भी जानते कि कैसे सरकार बनाया लेकिन सरकार में आने के बाद फिर भी उन्होंने वही काम किया जिसके लिए निटीश कुमार जी माने जाना कि साथ बड़े घुटाले पंद्रा साल में जिए उढ़ने किया और हम लोग लगतार आरोप लगाते रहें कि भीश्ट पतामा भुष्टचार के इसलिए हैं उनको संदक्षन देना अब बचाओ करना ये विश्टीश कुमार जीकी कुरानी उत्रक है और आप लोगों ने देखा को ये कोई मेरी बात पर तो मोहर लग रहा है जब आइस अधिकारी लिख कर रहे हैं जो जांस करता है उन्होंने तो खुले तौर पर चित्थी में लिखा है कि नितीश कुमार जी चाहे कितने भी बड़े अफराद या घोटाले हुए हैं उनको नितीश कुमार जी सरक्षण दिया कि जिसने नहीं कहाँ बलकि आएस अधिकारी वे आपके हुआ मैं सरकार बंते ही उन्होंने सिक्षा मंत्री जो बढ़ाया तो चर्चित घष्ट चार नेफी घुटाला में जो शामिल रहे हैं उनको उन्होंने सिक्षा मंत्राले जैसी एहन जिम्मिदारीं देने का काम कि जी दिन ऑफिस जोइनिंग होती है उस दिन उनका जिजीनेशन आता है और फिर एक नए सिक्षा मंतरी को जिम्मिदारी दी जाती है इसके कारिकाल में खुद भी घुटाले हो रखे हैं और जिनकी पत्नी के ऊपर सीबियाइक जाच चल रहा है जो की सुप्रीम पोड्रम में माटर है हम तो चाहेंगे कि बिहार बदहाल इसलिए कि नितीश कुमार जी लगता है जो लोग खजाने लूटने वाले लोग उनको इन्होंने बढ़ावा दिया और सब्सक्राइब जाच के नाम पर जी अब जो नए शिक्षा मंत्री हैं जिनको जब्रदारी मिली हैं तो चाहेंगे कि बिहार के मानने मुख्यमंत्री नितीश कु करना मेवालाल को मंत्री बनाना यह मुख्यमंत्री का फैसला तो मुख्यमंत्री की मुँ में दही क्यों जुमारा रहता है यह बिहार की जन्ता जानना चाहती है इनको पूरी तरीके से मुख्य मंत्री आए और नए इस तो शुक्षा मंत्री बने हैं उनके उनके परिवार के उपर क्या घंभीर आरोप है इसके लिए भी उनको स्पष्टिकरत देना चाहिए आप लोगों पर सवाल उठा देते हैं अंतरात्मा जाकती थी नेतिक्ता की बात होती थी जवर्दर हाउस पहुंच जाया करते थे अब थोरी से लाज शरम नहीं बची जन्ता ने अपना जनादेश दिया चुरी से आए तो भी पीसरे नंबर की पार्टी रहके रहे रहे गये और अदबुद्ध है देश में ऐसा कोई पार्टी होगा जैसे नंबर पर इसका में जनादेश साफ तोर पे जो लोग कहा करते थे हमारे बलबूते आए हैं विधान समय हम नहीं रते तो जीते ने तो आप इसका जवाब जन्ता ने देते हैं तो आप लोग कितना भी कुछ सबसे बड़ी पार्टी उभर कर किया है सिंगल लाइजस पार्टी और लगबक सारे 23 परसे से भी जादा भोटे जहां बीजेपी को जीश परसे गोटे आए वहां राश्टी जन्ता दल को सारे 23 परसे इतना भी जोड़ दबस्ती किया गया हो शरिंद्र रचा हो फिर भी हम हम लोग जो है 75 सीटों पर तो हम लोग तो चाहेंगे कि दर्जनों ऐसे मंतरी हैं जिनके उपर प्रिष्ट चार और कई संगीर आरोप लगे हैं आपने देखा होगा कई ऐसे लोग जो वालिता ग्रिया है लिफ्ट परेफ्ट उनको भी इस वकत जो है सेलेक्शन दिया गया है कि अब जलता जो है वो देख रही है अब जलता जवाब कर रहे हैं कि भश्काचा क्यारों पर विवादान सौची ने शिफा दे दिया जबही कोई मामला आता है निकिन आपके उपर भी ऐसे ही मामले दर्ज है इन्हीं धाराओं में तो क्या आप जो बतावर निता अब एक बास बते हम मंत्री कप थे उपमुक मंत्री कप थे तो अधार से क्या मेरा उपमुक मंत्री वहते वे में कोई घंबीर आरोप लगा है यह तो तब के पॉलिटिकल वेडिटा राजितिक स्वहिंत्र वाले क्रिसेद जब मेरा मूच नहीं तो यह तो जग जाहिर है और हमने तो कई बार का रहा है और पिछले ही विधान सवा में पिछले सेसिन का जो रहा तो हम पहला वेक्ति हैं जो कहता रहा कि जल्दी चार्शीट करो जल्दी चार्शीट करो तो लगतार कहते रहें और मामला को डाइलीऊट करने जो मंदारी से जनता के सवाल पॉठा रहा है जो जन्हीट की मुड्दों को उठा रहा है जो असन मुद्द्ध हैं लेकिन आप बताइए हमारे खिला तो किसी आएस अनिकारी में नहीं बोले हम तो चैलेंज करते हैं मुख्यमंत्री को भई आम मठारा महीने उपर मुख्यमंत्री रहे तीन दिन डिपार्टमेंट रहा एक आरूप शिद्ध कर दूँ जाए शुशिल मोदी जी कहां रहे गए कि उनको बैयान बाजी के लिए वो कुछ भी स्टेटमेंट दे दे वो सब जानतों है तो लेकिन नितीश कुमार की कोई जबिदारी होगी की नहीं होगी विहार के लिखमंत्री उनकी जवाब देई है की नहीं है जनता के प्रत्री जोर्द वर्दस्ती जैसे तैसे जो भी बने हो अब लेकिन बन गए है तो जवाब तो देना उनका फर्ज बनता है और यह तो अदबूद है हाज हमारा सपत से पहले स्तिफ़ा मांगे देश में पहली ऐसी घटना है जहां विपक्ट से स्तिफ़ा मांगे लागा इस से जदा हस्यात्त पदार क्या हो सकते हैं पहली कि विकल्ट आपने गिरा दिये इस सरकार की और आगे कितनी विकल्ट गिराएंगे हैं पहले ही पहले ही पहले हैं जोड़ दर्वाजे से आई है फिर भी जो भी हमारी जिम्मेदारी है रोजगार बेरोजगारी के लिए हम लोगोरे किना लड़ा है हम एंडिये गमें जो भी जे पीके और बिप्रीज को चांज करते हैं और चांटी देते हैं अगर आपने एक हमीने के अंदर अगर आपने उनीस लाख रोजगार दू दू दीए होगा तो जो जन्ता ने हमें जादा लगवा करें एक करो चबीश लाख क्याकर जेंट अगर आपने उनके साथ उनलोग सर्कोटों भी जन्ता का जो जनादेश है इसकी उन्होंने कि तो हम दे तो समय शिवा बताई थी कि हम पहले कलम से पहले मंत्री मंदल की वैठक में हम जो है अब जन्ता इधिजार नहीं करें बिहार बेड़ोगारी का प्रेंदर बना है और एक महिले के अंदर अगर उनीश लाख रोजगार अगर इन लोगों ने लहीं दिये तो जन्ता के साथ जमान दोलन हम शाड़क पर उतब्यका काम करेंगे झाल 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 झाल